Hello friends, GATE computer science algorithm की इस सीरीज में फ्रेंड्स हमारा आज का टॉपिक है comparison of various time complexities. ठीक है, हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स जो रेगुलर आपके सामने जो डिफरेंट जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ आएंगी उसका मैं पूरा एक ये सीरीज़ लेके आ रहा हूँ और ये सीरीज़ जो है आपको ध्यान में रखनी है, याद रखनी है। कई ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे होते हैं और कहा जाता है कि इसमें सबसे बड़ी जो time complexity कौन सी है, सबसे छोटी time complexity कौन सी है, किसको सबसे कम टाइम लगेगा या किसको सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा। ये ऐसे क्वेश्चंस जो हैं आपके सामने आते हैं। या मैचिंग के क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम दे रखा है, फर्स्ट सेकंड कौन सी है। तो ऐसे कई सारे क्वेश्चन जो हैं GATE एग्जाम में भी बनते हैं और अदर कंपटीशन एग्जाम में भी बनते हैं। तो आज इनको हम सीखेंगे कि इनमें हम कंपैरिजन किस तरह से करें, ओके, और किसको पर्टिकुलर क्या कहा जाता है। तो let's say friends, first हम बात करते हैं order of C. C means यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ कांस्टेंट की, कांस्टेंट, ठीक है। और नॉर्मली जो कांस्टेंट है फ्रेंड्स उसको हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ऑर्डर ऑफ वन से। यहाँ मैं जो है ऑर्डर क्या ले रहा हूँ फ्रेंड्स, बिग ओ ले रहा हूँ मैं। क्या ले रहा हूँ, बिग ओ। हम जब भी बात करते हैं फ्रेंड्स कॉम्प्लेक्सिटी की तो हम किसकी बात करते हैं, वर्स्ट केस की बात करते हैं, क्योंकि वर्स्ट केस में जो है हाईएस्ट, ठीक है, लॉन्गेस्ट बाउंड जो है वो कवर हो जाता है। तो हम हमेशा जो है फ्रेंड्स यहाँ जो time complexity की बात करते हैं वो वर्स्ट केस की बात करते हैं, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ वन जो है वो डिनोट करता है एक कांस्टेंट time complexity को, ठीक है, किसको, कांस्टेंट time complexity, ठीक है। और एग्जाम्पल जैसे कि मैं आपको बताऊं कि मान लीजिए एक जगह लिखा है कि थ्री टू द पावर नाइन, ठीक है, और फोर टू द पावर मान लीजिए सिक्स, ये लिखा है, order of this and order of this, okay. तो आपको बताना है कौन सा स्मॉल है कौन सा बिग है, ठीक है। तो अब आप देखें कि ये एक फिक्स टर्म हो गई है, ठीक है, ये फिक्स टर्म हो गई है, कोई भी जो डेटा सेट है एन उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। तो हमारे लिए तो ये दोनों बराबर है क्योंकि इसमें फिक्स टाइम लग रहा है, एक कांस्टेंट अमाउंट ऑफ टाइम लग रहा है, तो ये एक फिक्स time complexity है, ये दोनों बराबर है, इसमें कोई फर्क नहीं है, ठीक है, क्योंकि दोनों जो टर्म है ये क्या है, फिक्स है। फिक्स जहां भी आ जाए आप समझ लीजिए कि इसमें क्या लगना है, हमें कांस्टेंट अमाउंट ऑफ टाइम लगना है, और ये दोनों ही इक्वल है। अब यहाँ पे पावर नाइन हो या नाइन्टी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है। क्यों? क्योंकि ये जो टाइम जो कॉम्प्लेक्सिटी दे रखी है किसी ना पर्टिकुलर जो डेटा सेट है उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। डेटा सेट के ऊपर नंबर ऑफ इनपुट साइज के ऊपर अगर डिपेंडेंट नहीं है तो वो एक कैसी होगी, कांस्टेंट time complexity होगी। क्लियर? ये फंडा समझ में आया आपको? नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये जो मैंने सीरीज आपको दे रखी है।
This one is a small then larger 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 और सबसे ये सीरीज पूरी चल रही है अप टू दी लास्ट, ठीक है। उसके बाद में आप देखें order of log log n, then ये लॉग एन, ये क्या होगी friends, logarithmic time complexity. This is the logarithmic time complexity. आप चाहें तो कंपैरिजन भी कर सकते हैं कि ये जो time complexity है order of log log n and order of log n जो है, इन दोनों में से जो है लॉग एन क्यों बड़ी है, ठीक है। और जब भी आपको कंपैरिजन करना हो फ्रेंड्स, जब भी आपको कंपैरिजन करना हो दोनों जो time complexity दे रखी है या कोई भी दो time complexity दे रखी है, तो आप हमेशा थोड़ी बड़ी वैल्यू लें। बड़ी वैल्यू लेंगे तो क्या होगा, रिजल्ट हमें इक्वली नजर आएगा। अगर आप छोटी वैल्यू लेंगे तो हो सकता है कि रिजल्ट सेम आ जाए। आप हमेशा कंपैरिजन के लिए वैल्यू निकालने के लिए एक बड़ी वैल्यू इनपुट में लें। जैसे कि मान लीजिए एन की वैल्यू ले लेता हूं मैं यहाँ पर 2000, ठीक है, 2000 मैंने ले लिया। सो एक तरफ है लॉग लॉग टू थाउजेंड, ठीक है, और एक है आपका लॉग 2000, ठीक है। बेस हम जो है यहाँ पे 2 मानते हैं, ठीक है। और जैसे कि जो है 2 की पावर जो 10 होता है वो कितना होता है 1024, और 2 की पावर जो 20 होता है वो कितना होता है one two zero four eight, two zero four eight, okay. तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे जो है जो आंसर आएगा फ्रेंड्स वो कितना आएगा इस केस में, तो इस केस में जो आंसर आएगा वो फ्रेंड्स कितना होगा, 20 होगा। ये मैं अप्रॉक्सीमेटली बता रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। और इस केस में क्या होगा, यहाँ पे इसका रिजल्ट तो 20 आ जाएगा, फिर इसका फिर से लॉग होगा 20, ठीक है। अब 20 का फिर से लॉग होगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 2 4 8 16, तो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, यहाँ पे फोर आंसर आ जाएगा, फोर पॉइंट समथिंग आंसर आएगा। तो आप देख सकते हैं कि इसका आंसर कितना आया 20 और इसका आंसर कितना आया 4 आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि log log n is smaller, ठीक है, than the log of n. Log n, log n जो है छोटा है कंपैरिजन time complexity में, और लॉग एन जो है ये बड़ी time complexity है, ठीक है, क्लियर। तो आप हमेशा क्या करें फ्रेंड्स कि जो वैल्यू आप ले रहे हैं ये आप बड़ी चूज करें, तभी जो है आंसर एग्जैक्ट आएगा। अगर आप छोटी चूज करेंगे तो क्या होगा, आंसर में भी हो सकता है कि वो आ, गलत आए, ठीक है। फिर है आपकी लॉग पावर is half, ठीक है, तो इसका आंसर कितना आएगा लगभग थर्टी थ्री थाउजेंड, then इसका आएगा सिक्सटी सिक्स आएगा। तो आप देख सकते हैं कि आ, जो टू थाउजेंड है, two thousand that is the fact root, इसका समथिंग आंसर आएगा सिक्सटी सिक्स आएगा, I think so. तो वैल्यू जो है इससे बड़ी ही है, वैल्यू इससे बड़ी ही है, ठीक है। तो ये भी क्या हो गया, बड़ा हो गया। उसके बाद में क्या है हमारा एन, ठीक है, यहाँ पे आएगा वैल्यू कितनी आई फ्रेंड सिक्सटी सिक्स, यहाँ पे वैल्यू कितनी आई मोस्ट ट्वेंटी, यहाँ कितनी आई फोर, और यहाँ कोई एक कांस्टेंट time complexity है। देखिए आप, ये जो है सीरीज बढ़ रही है। अब इनपुट कितना है मेरा, एग्जैक्ट उतना ही है जितना मैंने लिया है, that is the two thousand. कितना है two thousand. Okay, big O of n is called as the linear time complexity, linear time complexity, ठीक है, क्या कहेंगे हम इसको, लीनियर time complexity, ठीक है। और उसके बाद में जो है friends, this is the n log n, n log n, ठीक है। आप देख सकते हैं लॉग एन की जो वैल्यू है वो कितनी आई है ट्वेंटी, और फिर से इसको मैं कितना टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है कि आंसर तो है वो ज़्यादा ही आना है, ठीक है, आंसर वो ज़्यादा ही आना है। उसके बाद में क्या होगा friends, n square, n square को हम कहेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे quadratic time complexity, quadratic time complexity, ठीक है, क्या कहेंगे फ्रेंड्स इसको, क्वाड्रेटिक time complexity. इसको हम कहेंगे cubic, cubic time complexity. Then this is the polynomial time complexity, n to the power k, polynomial, polynomial time complexity. तो यहाँ पे क्या होगा, टू थाउजेंड का स्क्वायर बहुत बड़ी वैल्यू होगी, फिर यहाँ पे क्या होगा टू थाउजेंड का क्यूब, वो भी एक बड़ी वैल्यू होगी। तो आप देख सकते हैं कि सीरीज में सारी वैल्यूज बढ़ती जा रही है, आ रही है। अब आप देखें फिर है आपकी n to the power k, ये मैंने आपको क्या बताया, this is the polynomial time complexity, polynomial time complexity, ठीक है। एक बार मैं थोड़ा सा इसको रफ कर देता हूँ ताकि हमें समझने में इजी हो, और यहाँ पे हम मिडिल से इसको रफ कर देते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। ये सारी वैल्यूज यहाँ पे लिख दी है मैंने, ठीक है। तो ये क्या हो गया friends, polynomial time complexity, two to the power one two three four, ऐसे पावर जो है वो बढ़ती जाएगी। This is called as the exponential time complexity. क्या कहेंगे फ्रेंड्स इसको, एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल time complexity, ठीक है। Then n to the power n, n to the power n, exponential से भी ज्यादा time complexity यहाँ पे लगती है फ्रेंड्स। इसको हम कहेंगे factorial time complexity, factorial time complexity, ठीक है। और लास्ट में two to the power two n, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे double exponential time complexity, double exponential time complexity, ठीक है। तो हाईएस्ट जो है यहाँ पर ये है सीरीज में, ठीक है, एक्सपोनेंशियल then factorial then आपकी है डबल एक्सपोनेंशियल time complexity.
ठीक है। और एक बात आपको ध्यान में रखनी है इस सीरीज में, एक तो ध्यान इस सीरीज को आपको ध्यान रखना है, याद रखना है सीरीज को। देखिए सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में। और दूसरी बात याद रखनी है कि फ्रेंड्स आपको जब भी आप कंपैरिजन के लिए वैल्यू लें, ठीक है, कोई भी आपको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी दे रखी है तो उसमें जब भी आप कंपैरिजन करना हो तो कुछ बड़ी वैल्यू लें, छोटी वैल्यू से आंसर जो है वो आ, सही नहीं आ सकता, ठीक है। कैसे, जैसे कि मान लीजिए यहाँ मैं एन की पावर एन की पावर थ्री है तो मैं लेता हूँ टेन, एन की वैल्यू लेता हूँ टेन, कितना आ रहा है, थाउजेंड आ रहा है, किसके लिए, इसके लिए, ठीक है। और यहाँ पे भी मैं एन की वैल्यू टेन ली है मैंने, तो ten, ten to the power three कितना हो जाएगा, ये भी थाउजेंड हो जाएगा। अब आप देखें कि दोनों वैल्यू के लिए जो है टेन, एन की वैल्यू के लिए टेन जो है सेम आंसर आ गया। क्या आ गया, सेम आंसर आ गया। तो अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ लेट से, यहाँ पे मैं लेता हूँ थाउजेंड वैल्यू लेता हूँ, तो थाउजेंड की पावर थ्री, थाउजेंड की पावर थ्री कितना हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स जो है जीरो आ जाएंगे, ठीक है। और लेट से यहाँ पर टू की पावर जो थाउजेंड, टू की पावर थाउजेंड, तो फ्रेंड्स बहुत बड़ा नंबर होगा, हम अज्यूम भी नहीं कर सकते। क्लियर। तो फर्क यही है कि जब आप कोई कंपैरिजन करें तो हमेशा जो है बड़ी वैल्यूज में कंपैरिजन करें, छोटी वैल्यूज में कंपैरिजन ना करें। तो वापस से एक बार मैं सीरीज इसका सीक्वेंस में बोल देता हूँ। सबसे जो लोवेस्ट जो टाइम लगना है, बेसिकली टाइम लगना ही नहीं है यहाँ पे, क्योंकि जो हमारा जो टाइम जो है वो कांस्टेंट है। वो क्या है, एक कांस्टेंट है, कोई भी डेटा सेट के ऊपर एन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। तो सबसे जो कम टाइम जो लगना है वो है constant amount of time big O of one. उसके बाद में log log n, logarithmic time complexity log n, then root of n, then n, और उसके बाद में है n log n, n square, cubic, quadratic, cubic, then polynomial time complexity, exponential time complexity, factorial time complexity and double exponential time complexity, ठीक है। तो ये सीक्वेंस जो है आपको ध्यान में रखना है। कॉम्प्लेक्सिटी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस है उसको सॉल्व करने के लिए आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। Thank you so much for watching this video.